हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्रिय छात्रों का पैरामेडिकल और नर्सिंग के number one channel study with Ritesh में। तो जितने भी पैरामेडिकल वाले स्टूडेंट हैं, आप लोग के लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि भाई अब आप लोग का काउंसलिंग बहुत जल्द ही स्टार्ट होने वाला है। अब बात यह आती कि सर बहुत जल्दी कहने का मतलब क्या है, कितने दिन में स्टार्ट हो सकता है? तो देखिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ आ चुकी है आप लोग के लिए। क्या है वो गुड न्यूज़, ये जानने के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं इस समय बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ और यहाँ पर देखिए एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आया है, यानी डाउनलोड सेक्शन के नीचे देखना है, डाउनलोड सेक्शन के नीचे यहाँ पे देखना है, यहाँ पे फोर्थ नंबर पे check slip and biometric form DCC PE PPE PM PMM. भाई देखिए यहाँ पे ना आप लोगों का Check Slip और biometric form आ चुका है। क्या है ये Check Slip और biometric form, इसको जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए हम लोग इस पर करेंगे क्लिक, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक पीडीएफ फाइल जैसा ओपन हो जाएगा, ठीक है। बेसिकली ये आपको ना साइबर कैफ वाले के पास जाना है और वहाँ से जो है इसको प्रिंट आउट करवा के लेकर आ जाना है, ठीक है, क्योंकि ये काम आएगा। कब काम आएगा दोस्तों? तो ये आपको काम आने वाला है जब डीवी होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा उस समय। अब देखिए बच्चों, इस biometric form को और Check Slip को प्रिंट आउट कौन करवा सकता है? तो देखिए बच्चों, जिन बच्चों का रैंक अच्छा है, जिन भी विद्यार्थी का रैंक अच्छा है, जिनको कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, देखिए मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि कितने रैंक तक वाले बच्चों को कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि भाई आप लोग उस रैंक के अंतर्गत हो, आपको कॉलेज मिल सकता है, तो ही आप लोग जो है इसका प्रिंट आउट करवा के, इसका प्रिंट आउट करवा के जो है इस जांच पर्ची को फिलअप कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ये जो है आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में काम आने वाली है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे बिहार सरकार यानी बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा जो है ये एक जांच पर्ची बनाई गई है, यानी ये डीवी के दौरान काम आएगी, ठीक है। हाँ जी, Check Slip है। अब देखिए इसको भरना कैसे है, तो देखिए यहाँ पे ना आपको आपका खुद का नाम लिखना है हिंदी में, ठीक है। हिंदी में नाम लिखने के बाद इंग्लिश में, अंग्रेजी में बोल रहा है अंग्रेजी में लिख दीजिएगा। उसके बाद डीसीसी क्रमांक यानी डीसीसी रोल नंबर क्या था, है ना, यानी जो आप लोगों ने पैरामेडिकल का एग्ज़ाम दिया था उसमें आपका रोल नंबर क्या था, वो चीज़ यहाँ पर करना है। अब यहाँ पे इसके बाद कोटि, यानी कोटि कहने का मतलब कैटेगरी क्या है आपका, ठीक है, कैटेगरी। तो मान के चलिए यदि आपका कैटेगरी यूआर है तो यूआर लिखना है, यदि आपका एससी है तो एससी लिखना है, एसटी है तो एसटी लिखना है, बीसी है तो बीसी लिखना है, ईबीसी है तो ईबीसी लिखना है, ठीक है। तो मान के चलिए जैसे एक स्टूडेंट है उनका ईबीसी है तो ईबीसी लिख देना है यहाँ पे, ठीक है। ईबीसी लिख देने के बाद है ना, अब यहाँ पे क्या करना है, देखिए मेघा क्रमांक, मेघा क्रमांक कहने का मतलब क्या, आपका रैंक है ना, आपका रैंक यानी कितना है, अनारक्षित मतलब you are category से कितना रैंक है वो यहाँ पे लिखना है, और कोटि से यानी कैटेगरी से आपका रैंक कितना है वो यहाँ पे लिखना है, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है गाइज यहाँ पे आपको पिता का नाम है ना, पिता का नाम लिख देना है। इसके बाद स्थायी पता, आपका जो भी एड्रेस है वो यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। इसके बाद ये देखिए फाइव नंबर पे क्या है, विद्यालय या महाविद्यालय का नाम जहाँ आप तत्काल अध्ययन रहे हो, है ना। यानी देखिए मतलब आपको आपका विद्यालय या महाविद्यालय का नाम लिखना है जहाँ फ़िलहाल आप अभी स्टडीज़ कर रहे हो या फिर कर लिए हो, ठीक है, तो वो यहाँ पे आपको लिख देना है। इसके बाद जो है आप लोगों को अपना पहचान चिन्ह दे देना है, जैसे आइडेंटिफिकेशन मार्क, ये तो सभी फॉर्म में अनिवार्य होता है, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे अपना पाठ्यक्रम समूह अवश्य दीजिएगा, यानी अगर आप पॉलिटेक्निक वाले हो तो इस, इस पे पीपी पे। अब देखिए इसके बाद जो है पाठ्यक्रम समूह, यानी पाठ्यक्रम समूह का मतलब यदि आप पॉलिटेक्निक वाले हो तो पीई यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। यदि आप पीपी वाले हो तो यहाँ पे ना देखिए, यदि आप पॉलिटेक्निक वाले हो तो पीई लिखना है, ठीक है। और यदि आप लोग यहाँ पे पैरामेडिकल वाले हो यानी पीएम, तो, तो यहाँ पे पीएम लिख देना है, ठीक है। पैरामेडिकल वाले तो पीएम यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। इसके बाद जो है फ़ोन नंबर, अगर आपके पास फ़ोन नंबर है तो फ़ोन नंबर या मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे दे देना है। इसके बाद आप लोग को अपना ईमेल दे देना है। इसके बाद आपको आधार संख्या दे देना है, ठीक है। और ये दिनांक, दिनांक जो है आप लोग उसी दिन डालिएगा जिस दिन आपका डीवी होगा, यानी जिस दिन डीवी के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है गाइज यहाँ पे आपको उम्मीदवार का हस्ताक्षर, यानी आप लोग का जो सिग्नेचर होगा आप लोग को यहाँ पे करना होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे साक्षात्कार समिति के उपयोग के लिए, यानी देखिए कहने का मतलब यह है कि जब आपको डीवी के लिए बुलाया जाएगा, यानी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, है ना, तो उस समय कौन-कौन से दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट्स ले जाने होंगे, यानी दस्तावेजों की सूची आपको यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो अब यहाँ देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन या समकक्ष परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र, मूल अंक पत्र तथा मूल या उपबंधिक प्रमाण पत्र। देखिए यहाँ पे अगर आप लोगों ने टेंथ पास आउट किया है, ठीक है, वैसे सब किए ही होंगे, तो टेंथ पास आउट का आपको एडमिट कार्ड ले जाना है, साथ ही साथ मार्कशीट ले जाना है और जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलता है ना गाइस वो ले जाना है, ठीक है। कब? डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के समय, ठीक है। इसके बाद जो है अब इंटरमीडिएट का भी वही फंडा है, यानी आपको एडमिट कार्ड ले जाना होगा और मार्कशीट ले जाना होगा और प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले जाना होगा, ठीक है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे डीसीसी 2022 का मूल प्रवेश पत्र, यानी जो आपका एडमिट कार्ड है डीसीसी 2022 का, वो आपको ले जाना होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए डीसीसी 2022 के प्रवेश पत्र में चिपकाए गए फ़ोटो की छः प्रति, यानी देखिए डीसीसी एडमिट कार्ड पे आप लोगों का फ़ोटो होगा पासपोर्ट साइज का, तो वही सेम पासपोर्ट साइज का फ़ोटो आपको छः पीस ले जाना होगा, ठीक है, ऐसा इसमें कहा गया है।
अब इसके बाद देखिए ये कहा जा रहा है स्थायी निवास के अंचलाधिकारी या राजस्व अधिकारी द्वारा निर्गत मूल जाति तथा आरक्षण कोटि प्रमाण पत्र, यानी वही आपको जो है यहाँ पे आ, कास्ट सर्टिफिकेट है ना, यानी कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र जो है आपको ले जाना होगा, ठीक है। यदि आप एसटी जाति के हो तो एसटी जाति आपको वहाँ पे उसका जो प्रमाण पत्र है वो दिखाना होगा, तभी जाकर आपको जो है गाइज वहाँ पे छूट मिलेगा, है ना। चलिए इसके बाद जो है अंचलाधिकारी या राजस्व अधिकारी द्वारा निर्धारित प्रपत्र में निर्गत स्थायी आवास के लिए मूल आवासीय प्रमाण पत्र, जहां आवासीय अर्हता के लिए लागू हो वहां माता पिता के नियोजक प्रमाण पत्र। तो कहने का मतलब यहाँ पे यही है कि अभी मैंने बताया था आपको, यानी फाइव नंबर में मैंने बताया था कास्ट सर्टिफिकेट आपको ले जाना होगा, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपको आवासीय प्रमाण पत्र ले जाना होगा, ठीक है। आवासीय यानी जिसको हम लोग डोमिसाइल बोलते हैं, ठीक है। तो डोमिसाइल भी जो है आपको यहाँ पे मांगा जा रहा है, कब, डीवी के दौरान। इसके बाद जो है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी ईडब्ल्यूएस के लिए स्थायी निवास के डीएम या फिर एसडीएम अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत मूल प्रमाण पत्र। अब देखिए बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो यूआर कैटेगरी में आते हैं और उनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, तो उनको जो है यहाँ पे दस परसेंट का छूट दिया गया है। तो वैसे स्टूडेंट को ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट ले जाना होगा, ठीक है, और जो कि निर्गत होना चाहिए किसके द्वारा, डीएम के द्वारा या एसडीएम के द्वारा या फिर अंचलाधिकारी द्वारा, ठीक है, वो निर्गत होना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र ले जाना होगा, तभी जाके यहाँ पे जनरल वाले को दस परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाएगा। अब इसके बाद जो है संस्था जहाँ अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हो आप, उसका जो है मूल आचरण प्रमाण पत्र यानी करेक्टर सर्टिफिकेट, है ना। बहुत से बच्चे होते हैं कि अपना करेक्टर सर्टिफिकेट ब्लॉक से सोचते हैं बनवा लें, है ना, जिला से बनवा लें, लेकिन यहाँ से ना आपको कहाँ से ले जाना है बनवा के, जहाँ पर आप पढ़ रहे हो, है ना, जहाँ से आप कॉलेज किए हो, पढ़ाई कर रहे हो, तो वहाँ का जो है आपको मूल आचरण प्रमाण पत्र यानी करेक्टर सर्टिफिकेट ले जाना होगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है सैनिक कोटा के आरक्षित सीट पर दावा हेतु उपयुक्त पदाधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र। यानी अब देखिए बहुत से बच्चे होते हैं जो एस एम क्यू कोटा से होते हैं, तो अगर आप एस एम क्यू कोटा से हो यानी सैनिक कोटा से हो तो उसके लिए भी जो है आपको प्रमाण पत्र ले जाना होगा, ठीक है। हाँ जी, इसके बाद जो है संबंध एवं आरक्षित प्रमाण पत्र, ये आप लोग के काम की चीज़ नहीं है। यहाँ पे सेवारत या सेवानिवृत्त सैनिक कर्मचारी प्रमाण पत्र या डिस्चार्ज सर्टिफिकेट की फ़ोटो प्रति अगर लागू हो, तो ये सब बच्चों आपके काम की चीज़ नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद जो है यहाँ पे देखिए मेन है, यहाँ पे क्या करना है, ये सब चीज़ें आपके काम की नहीं है। यहाँ पे जो है जांच अधिकारी का हस्ताक्षर होगा, यानी जो डीवी करेंगे, जो वेरिफिकेशन करेंगे उनका हस्ताक्षर होगा, ये भी आपके काम की चीज़ नहीं है। अब इसके नीचे जब आइएगा ना तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान से समझना है, यहाँ पर यहाँ पर जो है biometric आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट, ये आपको खुद से फिलअप करना होगा। कब फिलअप करना होगा? जिस दिन आपका डीवी होगा, तो उस दिन का डेट डाल दीजिएगा। उसके बाद कैंडिडेट नेम यानी स्टूडेंट नेम, उसके बाद डीसीसी 2022 रोल नंबर, रोल नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद डीसीसी 2022 रैंक, तो यूआर कैटेगरी से कितना रैंक था वो डाल देना है, ठीक है। और फिर उसके बाद कैटेगरी से कितना रैंक था वो डाल देना है, ठीक है। आरसीजी से, यानी अगर आप गर्ल्स हो तो आरसीजी से भी रैंक शो कर रहा होगा तो वो डाल देना, ठीक है। अगर आप बॉयज़ हो तो आरसीजी से रैंक शो नहीं करेगा, तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं डालना है, ठीक है, कुछ नहीं डालना है। और डीक्यू में अगर आप डीक्यू से हो और डीक्यू कैटेगरी के अंतर्गत हो तो डीक्यू में जो भी रैंक है आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो कुछ नहीं डालना है। चलिए, इसके बाद आधार नंबर यहाँ पे डाल देना है, मोबाइल नंबर आपको डाल देना है, ठीक है। और फिर इसके बाद जो है यहाँ पे आपको सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट, यहाँ पे आपको सिग्नेचर कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको फ़िलहाल कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो था ये आपका biometric form था और Check Slip था जो आपको डीवी के दौरान काम आएगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि भाई मेरा श्योर हूँ मैं कि मुझे कॉलेज मिल जाएगा, मेरा रैंक अच्छा है, तो ही आप लोग जो है साइबर कैफ़ वाले के पास जाइएगा और इस जांच पर्ची को निकलवा के जांच पर्ची भर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।